हाय दोस्तों, नमस्कार। एजुकेशन अलर्ट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यानी प्रधानमंत्री श्रम मानधन पेंशन योजना 2019, इस योजना की शुरुआत Shri Narendra Modi द्वारा आज 5 मार्च 2019 को गुजरात से इसकी शुरुआत की गई है। इसके तहत प्रत्येक माह तीन हज़ार रुपये पेंशन के रूप में दिए जाएंगे। अब इसकी क्या प्रोसेस है, संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में प्राप्त कर लेते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइबर्स करें और सब्सक्राइबर्स करने के बाद बेल आइकन प्रेस करें ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे। यानी पीएम श्रम योगी मानधन पेंशन, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना गुजरात में लॉन्च, जानिए सब कुछ। यानी इसकी शुरुआत गुजरात से की गई है। अब इसके बारे में संपूर्ण डिटेल हम प्राप्त कर लेते हैं। यानी पीएम पेंशन स्कीम, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज पीएम श्रम मानधन पेंशन योजना लॉन्च कर दी है। इस योजना के जरिए कामगारों को तीन हजार रुपये की पेंशन मिलेगी। जानिए इस योजना के बारे में सब कुछ। यानी नई दिल्ली, प्रधानमंत्री श्रम मानधन पेंशन योजना लॉन्च हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस योजना की इस योजना को लॉन्च किया। योजना से जुड़ने वाले को साठ साल की उम्र के बाद तीन हजार रुपये की पेंशन मिलेगी। ये योजना कामगारों के लिए है। योजना का रजिस्ट्रेशन 15 फरवरी से शुरू हो चुका है। प्रधानमंत्री ने इस दौरान लाभार्थियों को कार्ड भी जारी किए हैं। यानी इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन विभाग ने स्टार्ट कर दिया, जो 15 फरवरी से स्टार्ट हुए हैं। पंद्रह फरवरी से पंद्रह फरवरी से ही स्टार्ट हो चुके हैं। अब लाभार्थियों को कार्ड भी जारी किए गए हैं। यानी इस योजना का ऐलान अंतरिम वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने बजट के दौरान किया था। इसके लिए बजट में पाँच हजार करोड़ रुपए की राशि भी आवंटित की गई है। प्रधानमंत्री श्रम मानधन पेंशन योजना का मुख्य लक्ष्य असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को रिटायरमेंट के बाद सुरक्षा देना है। यानी अब तक इस योजना से 11.5 लाख अभ्यर्थी इससे जुड़ चुके हैं। इसमें अब तक 13.5 करोड़ रुपए जमा हो चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इतनी ही रकम भारत सरकार की ओर से दी है। रजिस्ट्रेशन करवाने वालों में गुजरात, हरियाणा और महाराष्ट्र सबसे ऊपर हैं। हालांकि यह योजना ऑल इंडिया में प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई है। यानी इस योजना के तहत आपको पचपन रुपये हर महीने जमा करवाने होंगे और उसके बाद साठ साल के बाद यानी उस पुरुष को तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन के रूप में दिए जाएंगे। आगे आप देख सकते हो, सरकार को उम्मीद है कि इस योजना के जरिए दस करोड़ कामगार जुड़ेंगे। कई जगह प्रधानमंत्री श्रम मानधन पेंशन योजना के रजिस्ट्रेशन शुरू भी हो गए हैं। बड़ी संख्या में लोग इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। जानिए इस योजना के लिए कौन पात्र होंगे और किस तरह आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं, यानी इस योजना की खास बातें आप जान सकते हो, जिसकी संपूर्ण डिटेल आप देख सकते हो यहाँ।
इस योजना की खास बातें यानी आपको रजिस्ट्रेशन करते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है, यानी कौन सी प्रक्रिया आपको फॉलो करनी है वो आप यहाँ देख सकते हो। यानी श्रम मंत्रालय के मुताबिक 40 साल तक के कामगार इस योजना के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। यानी जिस उम्मीदवार की एज 40 साल तक है वह इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। 40 साल के ऊपर वाले के लिए यह योजना नहीं है। आगे देख सकते हो, 60 साल की उम्र पूरी होने के बाद रजिस्टर्ड व्यक्ति को तीन हज़ार रुपये की पेंशन हर महीने मिलेगी। योजना में हर महीने पंद्रह हज़ार रुपये कमाने वाले असंगठित क्षेत्र के कामगार शामिल होंगे। ये इसकी पात्रता की शर्त है। यानी महीने के पंद्रह हज़ार रुपये कमाने वाले व्यक्ति इस योजना के लिए पात्र हैं और पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक कमाने वाले व्यक्ति इस योजना के लिए पात्र माने जाएंगे। आगे आप देख सकते हो, अगर कोई अठारह साल की उम्र उम्र में इसे जुड़ता है तो उसे हर महीने सिर्फ पचपन रुपये जमा करने हैं। वहीं चालीस साल के व्यक्ति को हर महीने दो सौ रुपये रकम जमा करनी होगी। यानी अगर आपकी साल अठारह साल है और आप इस योजना से जुड़ना चाहते हो तो आपको पर महीने पचपन रुपये जमा करवाने होंगे और चालीस साल से अधिक के व्यक्ति को दो सौ रुपये जमा करवाने होंगे। और उनतीस साल की उम्र वाले को इस योजना से जुड़ने के लिए सौ रुपये प्रति महीना जमा करवाने होंगे। आपको साठ साल की उम्र तक की यह रकम देनी होगी, यानी साठ साल की उम्र तक आपको ये रकम देनी होगी और उसके बाद आपको साठ साल बाद में गवर्नमेंट द्वारा तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन के रूप में दिए जाएंगे।
यानी इसके लिए 18 साल से कम की उम्र नहीं होनी चाहिए। आप जितनी रकम जमा करेंगे उतनी ही रकम सरकार भी आपके नाम से जमा करेगी। जो भी व्यक्ति इस योजना से जुड़ेगा उसके पास आधार कार्ड, बैंक में अकाउंट होना ज़रूरी है। यानी जो व्यक्ति इसके लिए जुड़ना चाहता है उसके लिए पास आधार कार्ड और बैंक अकाउंट होना आवश्यक है। इसका रजिस्ट्रेशन कॉमन सर्विस सेंटर में जाकर करवाया जा सकता है।
अगर आपने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है तो यह आपका आवेदन होगा। आप इस योजना की जानकारी one eight double zero two six seven six triple eight toll free number पर भी ले सकते हैं। यानी इस नंबर पर आप कॉल करके इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, आपको जो भी डाउट हो। नेक्स्ट है योजना में रेहड़ी वाले, यानी इस योजना में रेहड़ी वाले, रिक्शा चलाने वाले, कंस्ट्रक्शन मजदूर, कूड़ा बीनने वाले, बीड़ी बनाने वाले, हथकरघा कृषि हथकरघा कृषि कामगार, मोची, धोबी, चमड़ा कामगार और इस तरह के कामों से जुड़े लोग भाग ले सकते हैं। जो लोग राष्ट्रीय पेंशन योजना, कर्मचारी राज्य बीमा निगम योजना या फिर कर्मचारी भविष्य निधि योजना में आते हैं, वे इसके पात्र नहीं होंगे। इनकम टैक्स भरने वाले भी अपात्र माने जाएंगे। इस स्कीम के लिए सरकार एक पेंशन फंड बनाएगी। इस फंड के जरिए ही सभी को पेंशन दी जाएगी। अगर किसी कामगार की योजना के दौरान निधन हो जाता है तो उसकी पत्नी स्कीम में योगदान देकर इसको जारी रख सकती है। यानी अगर किसी कामगार की योजना के दौरान निधन हो जाता है तो उसकी पत्नी स्कीम में योगदान देकर इसको जारी रख सकती है। अगर कामगार के निधन पर उसकी पत्नी या पति योजना से बाहर होना चाहते हैं तो वे उनकी दी गई कुल रकम पर ब्याज के साथ इसे वापस ले सकते हैं। अगर किसी की पेंशन शुरू हो गई है और उसके बाद उसका निधन होता है तो उसके पति या पत्नी का पेंशन की पचास फीसदी रकम मिलेगी। तो ये थी प्रधानमंत्री श्रम योगी मान मानवीय योजना, जिसके रूल्स मैंने आपको इस वीडियो में संपूर्ण फॉलो कर दिए हैं। और अगर इसके अलावा आपको और कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर दोस्तों यह न्यूज़ पसंद आई तो आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही वीडियो को लाइक करें। सब्सक्राइबर्स करने के बाद बेल आइकन प्रेस करें ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।